पता नहीं था animal park to भी है, पार्क animal park, कुछ मालूम नहीं था मुझे।
हाँ।
डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा का animal नाम का ये तूफान बॉक्स ऑफिस पर रुकने का नाम नहीं ले रहा है। ऊपर से animal की एंडिंग पोस्ट क्रेडिट सीन में जो animal park का हिंट दिया गया है उसको लेकर मार्केट में अब थ्योरीज बनने लगी है और सभी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज में अबराक हक यानी bobby deol का जो किरदार है उसके बारे में भी काफी कुछ कहा जा रहा है। तो animal park को लेकर अब bobby deol ने एक बड़ा अपडेट दिया है। देखो, जब संदीप रेड्डी वांगा अपनी फिल्म को लेकर कोई वादा करते हैं तो समझ लो कि वो पत्थर की लकीर बन जाती है। कबीर सिंह के बाद उन्होंने animal को लेकर जो वादा किया था उससे बहुत ज्यादा हमें animal मूवी में देखने को मिला। और इस बार भी संदीप रेड्डी वांगा ने इंडिया टुडे के साथ हुए एक इंटरव्यू में ये कह दिया है कि animal park जो है, जो कि animal मूवी का सीक्वल होने वाला है, उसमें हमें animal मूवी से ज्यादा डार्क चीजें देखने को मिलने वाली हैं और ज्यादा ब्रूटल एक्शन सीन्स भी। वहीं पर animal मूवी में सभी को bobby deol का किरदार काफी ज्यादा पसंद आया है और जिस तरह से animal मूवी में डायरेक्टर ने हमें बॉडी डबल का खेल दिखाया है, यानी कि अनिल कपूर के दो किरदार दिखते हैं, जहां रणविजय अपने पापा का बॉडी डबल बनाता है ताकि उन्हें दुश्मनों से बचाया जा सके, वहीं पे अपने हीरो का हार्ट ट्रांसप्लांट करके भी उसे बचाते हुए दिखाया गया है। तो इससे लोग अब ये उम्मीद लगा रहे हैं कि शायद animal park में हमें bobby deol भी फिर से दिखाई दे। हो सकता है कि bobby deol की वापसी हो और इसलिए animal के सीक्वल में लॉर्ड बॉबी के वापसी को लेकर काफी ज्यादा थ्योरीज बन रही है। और जब एक इंटरव्यू में bobby deol को इन थ्योरीज के बारे में पूछा गया कि क्या आप भी animal park में होने वाले हो, तो animal park को लेकर bobby deol ने कुछ शॉकिंग बातें बताई। वैसे मैं आपको बताता चलूं कि bobby deol को animal मूवी में सिर्फ तेरह मिनट की स्क्रीन मिली है, फिर भी उनके किरदार को काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है। और जब animal के सीक्वल में उसकी वापसी को लेकर bobby deol से पूछा गया तो उन्होंने कहा, मैं संदीप के साथ बार बार काम करना पसंद करूंगा। I love that man. वो एक अद्भुत व्यक्ति और एक अद्भुत डायरेक्टर है। वो बहुत हम्बल है। जब वो फिल्में बनाते हैं तो उसमें बहुत कन्विक्शन होता है, इसलिए हमारे आसपास के रिएक्शन इतने रियल है। लेकिन मुझे सचमुच उम्मीद है कि वह मुझे फिर से डायरेक्ट करेंगे। और दोस्तों, लॉर्ड बॉबी के इस इंटरव्यू से सीधा सीधा हमें animal park का हिंट मिलता है कि वो दोबारा से संदीप रेड्डी वांगा के साथ animal park में यानी कि animal के सीक्वल में काम कर सकते हैं। और वैसे यार लॉर्ड बॉबी की बात तो सही है, हम भी डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा के साथ उन्हें फिर से एक बार काम करते हुए देखना चाहते हैं, लेकिन ना नेगेटिव कैरेक्टर में ही। वैसे क्या आपको animal park में bobby deol की वापसी देखनी है? मुझे कमेंट में जरूर बताना। साथ ही में ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।